हे ममाज एंड डैडीज, आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ एट, नाइन्थ और टेंथ मंथ के बेबी का food routine and food chart. मेरा एक माइक्रो प्रीमी चैनल इंग्लिश में भी है, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। आप प्लीज़ उस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और मेरी मदद कीजिए कि मैं ज़्यादा से ज़्यादा ऑडियंस तक पहुंच सकूं। छठे और सातवें मंथ में बेबी बेबी फूड ले रहा था प्यूरी फॉर्म में, मगर आठवें महीने से आप बेबी को मैश्ड फूड देना स्टार्ट कीजिए। आप बेबी फूड को मैश कर सकते हैं फोक की मदद से या फिर मैशर की मदद से, ब्लेंडर यूज़ करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि मैश्ड फूड देने से बेबी चबाना और स्वॉलो करना सीखेगा और आगे वो सॉलिड फूड के लिए रेडी होगा। कुछ बच्चे एक से डेढ़ साल तक भी प्यूरी फॉर्म में ही फूड लेते रहते हैं क्योंकि उन्हें टाइम पर मैश्ड फूड देना शुरू नहीं किया जाता। और आठवें महीने से आप बेबी को फिंगर फूड भी इंट्रोड्यूस कीजिए। आप बेबी को दे सकते हैं छोटे छोटे बॉइल्ड कैरेट के पीसेस, छोटे छोटे बनाना पीसेस, आप बेबी को दे सकते हैं छोटे छोटे स्ट्रॉबेरी के पीसेस और सॉफ्ट बॉइल्ड वेजिटेबल्स के छोटे छोटे पीसेस करके आप बेबी को एज अ फिंगर फूड दे सकते हैं। ऐसा करने से बेबी ग्रेजुअली सेल्फ फीडिंग सीखेगा। एट्थ मंथ से आप बेबी को स्पाइसेस भी इंट्रोड्यूस कर सकते हैं, जीरा, हल्दी, हींग, थोड़ा सा ब्लैक पेपर भी आप बेबी के खाने में यूज कर सकते हैं, जिसकी वजह से बेबी इन स्पाइसेस के लिए टेस्ट डेवलप करेगा और ये स्पाइसेस मेडिसिनल हैं, बेबी को बीमारियों से दूर रखने में हेल्प करेंगे। आप बेबी को थोड़ा पनीर और चीज़ देना भी स्टार्ट कर सकते हैं और आप स्टार्ट कर सकते हैं बेबी को ऑयल देना। आप बेबी का खाना वेजिटेबल ऑयल, कोकोनट ऑयल या फिर ऑलिव ऑयल में बना सकते हैं और बेबी के पके हुए खाने में आप उसको थोड़ा सा घी डालकर भी दे सकते हैं। Please hit the like button, it means a lot for me. बहुत से पेरेंट्स थोड़ा सा कंफ्यूज रहते हैं कि बच्चे को किस टाइम पर क्या दिया जाए। आप इस चीज़ को ऐसे याद रखिए कि बेबी को एक टाइम मिल्क देंगे, फिर फूड देंगे, फिर मिल्क, फिर फूड। आप बेबी को साढ़े छः से सात बजे के बीच में ब्रेस्ट मिल्क या फिर फॉर्मूला मिल्क दे दीजिए। साढ़े आठ से नौ बजे के बीच में आप बेबी को ब्रेकफास्ट दे दीजिए। आप दे सकते हैं सूजी खीर, राइस खीर और दलिया। और ग्यारह से साढ़े ग्यारह के बीच में आप बेबी को फिर से ब्रेस्ट मिल्क या फॉर्मूला मिल्क दे दीजिए। और एक से दो बजे के बीच में बेबी को लंच दीजिए। आप बेबी को खिचड़ी दे सकते हैं, दलिया की खिचड़ी दे सकते हैं, वेजिटेबल खिचड़ी दे सकते हैं। चार से पाँच बजे के बीच में आप बेबी को फिर से मिल्क दीजिए, ब्रेस्ट मिल्क या फिर फॉर्मूला मिल्क। और अब सात से आठ बजे के बीच में बेबी को डिनर दीजिए, मैश्ड दाल राइस, मैश्ड खिचड़ी या फिर मैश्ड वेजिटेबल्स। बेबी को अच्छे से ग्रो होने के लिए रिक्वायरमेंट है प्रोटीन्स की, कार्बोहाइड्रेट्स की, फैट्स की, विटामिन्स की। तो बेबी को आप variety of well nutritious food दीजिए। अगर आप अभी तक ये वीडियो देख रहे हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और मेरी मदद कीजिए इस चैनल को ग्रो करने में। Normally babies half bowl of baby food खाते हैं। आप हमेशा उसमें तीन चार टेबल स्पून एक्स्ट्रा लीजिए, क्योंकि अगर बेबी को बेबी फूड अच्छा लगा तो हो सकता है उसी टाइम पर वो दो स्पून एक्स्ट्रा खा ले। मगर बेबी अगर बोल का फूड फिनिश कर दे और आप और फूड लेने के लिए किचन में जाएं और इधर बेबी फूड के लिए वेट कर रहा है, तो हो सकता है जब आप फूड लेकर वापस आएं बच्चे का मूड चेंज हो जाए और वो और ना खाए। तो हमेशा थोड़ा फूड एक्स्ट्रा लीजिए, बच जाए तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, मगर हो सकता है बच्चा पूरा खा ले तो बहुत अच्छा होगा। जब भी आप बेबी फूड रेडी करने जा रहे हैं, अपने हाथों को बहुत ही अच्छी तरह से साबुन और पानी से धो लीजिए। आप बेबी फूड रेडी करने से पहले फ्रूट्स एंड वेजिटेबल्स को भी बहुत ही अच्छे से धो लीजिए। बहुत अच्छा होगा अगर आप बेबी को ज़्यादातर फ्रेश बना हुआ खाना दें। बेबी का स्पून और बोल उसे खाना देने से पहले उसको अच्छे से स्टेराइल कर लीजिए। Focus on quality of food instead of quantity of food. सारे ही बच्चे अलग होते हैं और उनकी फूड रिक्वायरमेंट्स भी अलग होती हैं। आप बिल्कुल भी टेंशन मत लीजिए अगर आपका baby food chart के अकॉर्डिंग नहीं खा रहा है। हमेशा बेबी को फूड सर्व करने से पहले पहले आप उसको टेस्ट कर लीजिए, आप उसको चेक कर लीजिए। आपसे बहुत जल्द दोबारा मुलाकात होगी 11 से 12 महीने के बेबी के फूड रूटीन और फूड चार्ट के साथ। Lot of love to parents and their babies.